तो दोस्तों, बहुत सारे वीडियोस में हम लेके आते हैं कि एक्स ब्रोकर या एक्स एडवाइज़र को बंद कर दिया गया क्योंकि उसके पास लाइसेंस नहीं है। काफ़ी बार होता है कि बहुत सारी एडवाइजरी कंपनीज, बहुत सारे रिसर्च एनालिस्ट टिप्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो टेलीग्राम चैनल्स के थ्रू करें या डायरेक्टली करें, बट बहुत बार उनके पास SEBI के द्वारा दिया गया लाइसेंस नहीं होता है। उस केस में जो भी पैसा उन्होंने कमाया होता है SEBI वापस ले लेता है इंटरेस्ट के साथ और उस एडवाइज़र को बैन कर देता है मार्केट से कुछ भी करने से। क्या ये पूरा सच है? इस वीडियो में जानेंगे कि Investment Advisors India में लिमिटेड क्यों है, क्या सिर्फ यही रीज़न है कि एडवाइज़र को रजिस्टर नहीं होना या उसका कोई दूसरा ब्लैक साइड भी है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं किस्से के साथ। इंदौर में बसे हैं चौंसठ साल के प्रशांत चितनिस जी। सारी उम्र उन्होंने म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस पॉलिसीज़ को ऑफलाइन ऑनलाइन तरीके से अलग अलग लेवल पे बेचा है और अच्छा खासा काम भी किया है। अब उनको लगा कि अब मुझे Registered Investment Advisor बनना है, SEBI से लाइसेंस लेना है, ये उनकी सोच थी। इसके लिए उन्होंने अप्लाई किया, लेकिन जब अप्लाई किया तो उनको बहुत हैरानी हुई, परेशानी भी हुई। क्यों? क्योंकि उनसे कहा गया कि अगर आपको ये सब करना है बहुत बढ़िया बात है, लेकिन आपको इसके लिए बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन देनी पड़ेगी। ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन देना ज़रूरी है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है ये और आपके कहने पे बहुत सारे लोगों ने आपकी बात मान के इन्वेस्टमेंट करना है, पैसे लगाने हैं। तो उनसे ऑफर लेटर मांगे गए उनके एम्प्लॉयर्स के कि जहाँ पे उन्होंने जॉब की है पहले, बैंक स्टेटमेंट की कॉपी मांगी गई, जो भी उन्होंने अकाउंट आज तक होल्ड किए हैं सब की, अपने लैपटॉप का बिल दिखाइए जो भी आपने बाय किया है, प्रिंटर या कोई भी ऑफिस का इंफ्रास्ट्रक्चर अपने आपने बाइंग की है उसका एक्चुअल बिल दीजिए, अपना फॉर्म 16 दीजिए, 26 A S income tax document दीजिए और ये सारा कुछ रिटर्न फाइलिंग्स डॉक्यूमेंटेशन के साथ। अब थोड़े दिन तो परेशानी हुई प्रशांत जी को, लेकिन उन्होंने फैसला किया कि मैं SEBI के ऑफिस में जाके आता हूँ। तो इंदौर के SEBI के ऑफिस में ये गए, वहाँ पे जाके पता लगा कि SEBI के ऑफिशियल उनको कह रहे हैं कि 2018 के बाद R I A registered investment advisors के लाइसेंस इंदौर ऑफिस ने देने ही बंद कर दिए हैं। क्यों? क्योंकि इंदौर में बहुत बार देखा गया है कि बहुत सारे Investment Advisors बिना लाइसेंस के पकड़े जाते हैं और फिर पुलिस SEBI के ऑफिस में आती है चेकिंग करने कि क्या ये पर्टिकुलर एडवाइज़र सही है या नहीं, इसके पास लाइसेंस है या नहीं, इसका लाइसेंस नंबर चेक करवाओ। अब इन सब चीज़ों से चेक प्रॉब्लम में आने के कारण इन्होंने कहा कि ये सारा मुद्दा ही बंद कर दो, we are not giving any licence. तो 2018 के बाद उन्होंने लाइसेंस देना ही बंद कर दिया। तो पुलिस जब आती थी तो 2018 के बाद लाइसेंस नहीं दिया है हमने, क्योंकि कोई अच्छा Investment Advisor आया ही नहीं। तो एक तरीके से चेकिंग का जो पूरा डॉक्यूमेंटेशन का काम था वो ख़त्म ही हो जाता है।
अब प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि पूरे इंडिया में लेटेस्ट नंबर्स के अनुसार तेरह सौ इक्कीस one three two one registered investment advisors ही हैं, और उनमें से अगर आप स्टॉक टिप्स देने वाले लोगों को हटा दें तो 400 लोग ही बचते हैं जो कि एक्चुअल में registered investment advisors on an official level SEBI के साथ काम कर रहे हैं पूरे इंडिया में, जिसका population is around 1.4 billion people. India में करीब 3-4 करोड़ लोग डीमैट अकाउंट के थ्रू ट्रेडिंग करते हैं। बहुत सारे लोग म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस और बाकी के फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स में पैसा लगाते हैं, और इनके लिए 400 लोग हैं जो एक्चुअल में उनको सही से एडवाइस देने की कोशिश करते हैं। अब इन रेगुलेशंस के कारण, इन रूल्स के कारण दिक्कतें और भी बढ़ जाती हैं। अगर हम कंपैरिजन करें म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स, जो कि एक अनदर बिजनेस लाइन है, अगर आपको बनना है पार्टनर तो आपके पास ऑप्शन रहता है। वहाँ पे कमीशन लेने के बहुत सारे तरीके हैं, फिक्स कमीशन भी है, आप एक तरीके से जितना आप, अ, म्यूचुअल फंड अलाउ करते हैं उसकी एडवाइजरी फ़ी भी चार्ज कर सकते हैं अलग अलग स्कीम्स पे, और एक परसेंटेज भी ले सकते हैं ओवरऑल प्रॉफिट का। लेकिन रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र जो होते हैं, आर आई ए का जो मॉडल है, उसमें आप डिस्ट्रीब्यूशन इनकम नहीं ले सकते। ले सकते हैं अगर आप एक कंपनी हैं, लेकिन अगर आप एक इंडिविजुअल हैं तो उस केस में भी आप कमीशन अर्न नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ये सारी बातें, इतना बड़ी बात क्यों है, मुद्दा क्यों है? देखिए, stock market is risky, definitely risky. अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपको एडवाइस चाहिए, और अगर आप एक अनरजिस्टर्ड एडवाइजरी के थ्रू टिप्स लेते हैं तो उसमें आपका नुकसान होने का चांस है। लेकिन अगर रजिस्टर्ड एडवाइजर्स हैं इंडिया में और भर भर के हैं तो उस केस में एक ओवरऑल इकोसिस्टम एजुकेटेड बनता है, एक तरीके से फ्रॉड होने के चांसेस कम होते हैं, और सर्टेनली एक डिपेंडेबिलिटी, एक रिलायबिलिटी होती है कि जिसके थ्रू आप टिप्स ले रहे हैं या एक तरह से एडवाइजरी ले रहे हैं वो बंदा SEBI के द्वारा, अ, रजिस्टर किया गया है और उस पर आप विश्वास कर सकते हैं और वो प्रॉफिट ही कमाएगा, उसका काम है ये। तो एक तरीके से जितने ज़्यादा इस तरह के लोग होंगे, that is gonna improve the overall ecosystem, and that is not what is happening. Exact उल्टा हो रहा है। ये पॉइंट शायद छोटा लगे, लेकिन अगर हम ओवरऑल इंडस्ट्री की बात करें, इंडस्ट्री की ग्रोथ की बात करें, मेंटल डेवलपमेंट की बात करें, तो उस केस में there is a lot of area of improvement. तो दोस्तों अगर आप एक सब ब्रोकर या बी टू बी पार्टनर या एक तरीके से स्टॉक मार्केट में कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी शायद एक ऐसा तरीका है जो आपने शायद सोचा होगा, लेकिन ये सारे इसके क्वालिफिकेशन मैटर्स, फॉर एग्जांपल पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस, पोस्ट ग्रेजुएशन आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ये सब चीज़ें देख के शायद आपने परस्यू नहीं किया होगा और बहुत सारे लोग, हज़ारों लोग परस्यू नहीं करते। तो एक तरीके से अच्छी बात है क्वालिफिकेशन ऑल दैट होना चाहिए, लेकिन ये चीज़ कर देना कि हमने एडवाइज़र को रजिस्टर करना ही बंद कर दिया है पिछले तीन साल से, दैट्स अ बिगर प्रॉब्लम। और हमारा काम है उन प्रॉब्लम्स को सामने लेके आना। स्टॉक मार्केट में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई भी दिक्कत होती है तो Digital Blogger पर we discuss it with you. अगर आपको कोई ऐसा एक्सपीरियंस रहा है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट्स में। होपफुली इन बातों को इस तरह से बाहर निकालने से एक तरीके से अवेयरनेस बढ़ेगी। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगली वीडियो में एक नए इन्फॉर्मेशन पीस के साथ आपके साथ ज़रूर मिलेंगे। Bye bye, take care.